हम प्लास्टिक का एक बर्तन लेते हैं। हम रेती डालकर उसे थोड़ा भारी बनाते हैं। अब हम इस पात्र को रबर बैंड की सहायता से पेंसिल से बांधेंगे। हम इसे पानी से भरी इन बोतलों पर रखेंगे। ये पट्टी रबर कितना तना है, ये देखने के काम आएगी। यदि हम इसे टांग दें, तब क्या होगा? रबर बैंड तन गया है, क्योंकि बर्तन का वजन उसे नीचे की ओर खींच रहा है। यदि हमने इस बर्तन में रेत डाली, तब क्या होगा? ये और तनेगा। यदि हमने हाथों से बर्तन को ऊपर की ओर धकेला, तब रबर की लंबाई कम हो गई और एक जगह पर आकर वो ढीला पड़ जाएगा। अब हम इस भारी प्लास्टिक के बर्तन को प्लास्टिक के बोतल में रखेंगे। यदि हमने बर्तन में पानी डाला, तब क्या होगा? क्या वो उसी स्थान पर रहेगा या फिर थोड़ा ढीला पड़ जाएगा? चलिए थोड़ा पानी डालकर देखते हैं। पानी का स्तर बढ़ रहा है और साथ में प्लास्टिक का बर्तन भी ऊपर की ओर जा रहा है। ये हाथों से बर्तन को ऊपर की ओर धकेलने की कृति के समान ही है। यहाँ हमारे हाथों की जगह पर ये पानी प्लास्टिक के बर्तन को ऊपर की ओर धकेल रहा है। वो बल जो पानी इस वस्तु पर लगा रहा है, उस बल को उत्प्लावक बल कहा जाता है। अब सोचिए, अगर हमने सादे पानी की जगह नमक वाले पानी का इस्तेमाल किया तो क्या होगा? रबर बैंड अब जरा कम तना है। सादे पानी की अपेक्षा नमक वाले पानी की घनता अधिक होती है, इसीलिए इस खंड पर अधिक मात्रा में उत्प्लावक बल लगता है। यही कारण है कि हम सादे पानी की अपेक्षा समुद्र के पानी में आसानी से तैर सकते हैं। अब हम एल्यूमिनियम की ये पन्नी लेंगे और उसे पानी के अंदर रखेंगे। देखते क्या होता है। वो नीचे चली जाती है। पर यदि मैंने उसी पन्नी से एक नाव बनाई, तभी वो क्या इस प्रकार डूब जाएगी? नहीं डूबेगी, क्योंकि भले ही पन्नी और नाव के वजन में कोई फर्क नहीं है, फिर भी उनके आकार तो अलग हैं। आकार के कारण ही जो भाग पानी में डूबा है वो पानी को समान रूप से विस्थापित करता है। जब कोई वस्तु तैरती है तब उत्प्लावक बल गुरुत्वाकर्षण को संतुलित करता है और जब कोई वस्तु डूब जाती है तब गुरुत्वाकर्षण के बल की जीत होती है। क्या आपने कभी प्लास्टिक की गेंद पानी में डुबोने की कोशिश की है? आपका अनुभव क्या था?
गेंद उछलकर ऊपर आ जाती है। क्या पानी में इस प्रकार से गेंद को डुबोना वास्तव में कठिन था? हाँ। इसका कारण है पानी द्वारा गेंद पर ऊपर की दिशा में बहुत अधिक बल लगाया जाता है। पानी में या किसी भी तरल पदार्थ में डूबी हुई किसी भी वस्तु पर जब ऊपर की दिशा में बल लगता है, उस बल को उत्प्लावक बल कहा जाता है। मान लीजिए कि हवा के स्थान पर अब हम इस गेंद में पानी भर देते हैं। यदि हमने अब इस गेंद को पानी में डाला तब क्या होगा? जब हम इस गेंद को पानी में डालेंगे ये संतुलित हो जाएगी। यदि हम पानी की जगह तेल का उपयोग करें तब क्या उतना ही उत्प्लावक बल का प्रयोग होगा? क्यों ना आप कोशिश करके देखें। चुनौती। ये दोनों समान वजन की गेंदें हैं। एक में पानी भरा है और एक खाली है, अर्थात इसमें हवा है। जब हम इन दोनों गेंदों को पानी में डुबोएंगे तब क्या इन दोनों पर उत्प्लावक बल समान रूप से कार्य करेगा? सारांश, आज हमने उत्प्लावक बल के बारे में जाना। हमने यह भी जाना कि क्यों कुछ वस्तुएं तैरती हैं और कुछ वस्तुएं डूब जाती हैं।